उरी हमले के बाद जिस तरह से भारत ने कड़ा रुख अपनाया है उससे पाकिस्तान हिल गया है फिर चाहे वो अंतरराश्ट्रे मंच पर पाक को अलग थलग करने की बात हो या फिर P.O.K. में घुसकर सर्जिकल स्ट्राइक करना भारत के सख्त रुखने पाकिस्तान को बैक फुट पर खड़ा कर दिया है ये भारत के कड़ी रुक का ही नतीजा है कि जो पाकिस्तान आतंकियों को पना देने को मशूर है वो अब उनी आतंकियों को खत्म करने की बात कह रहा है पाकिस्तान के डोन न्यूज में छपी खबर की माने तो पाकिस्तान सरकार ने सेना से साफ साफ कह दिया है त्या तंक्यों के खिलाफ सख्त कारवाई करो या अंतरराष्ट्रे पटल पर अलग थलक रहने के लिए तयार रहो अखबार के मुताबिक नवाज शरीफ ने मिलिटरी लिडर्शिप को अंतरराष्ट्रे इस्तर पर अलग थलक होने के खत्रे से आगाह कर दिया है सरकार ने कहा है कि पाकिस्तान पर अलग थलग पढ़ने का अंतर राष्ट्रे दबाव बढ़ता जा रहा है साथ ही सरकार के और से उठाए गए कदमों पर एकमत होने का भी संदेश दिया है सोमवार को पाकिस्तान की ओल पार्टी मीटिंग में दो चरणों में कारवाई पर सहमती जताई गई पहला ISI के डीजी जनरल रिजवान अख्तर और राष्ट्रे सुरक्षा सलाकार नासे जजवां सभी चार प्रांतों का दोरा करेंगे और राजिय के सर्वोच कमेटियों और ISI सेंटर के कमांडरों को संदेश देंगे संदेश ये होगा कि मिलिटरी समर्थित इंटेलिजन्स सरकार के ऐसे किसी भी कानून का विरोध नहीं करेगी जिसमें आतंकियों के खिलाफ सख्त कारवाई की बात हो दूसरा ये होगा कि प्रधान मंतरी नवाज शरीफ पठान कोट हमले की जाज को अंजाम तक पहुचाने की प्रक्रिया शुरू करेंगे साथ ही लंबे समय से लटके मुंबई हमले के आरोपियों का ट्रायल रावल पिंडिक के एंटी टेररिजम कोर्ट में शुरू किया जाएगा अखबार के मुताबिक ये फैसले पंजाब के मुख्यमंतरी शाहबाज शरीफ और आईसाई चीफ रिजवान अक्तर के बीच हुई तीखी नोग जोग के बाद लिया गया जो ये बताता है कि नवाज शरकार अब नई अप्रोच के साथ आगे बढ़ना चाहती है ये पूरी खबर डॉन ने मीटिंग में मौजूद महत्पून लोग से बादचित के बाद दी है NMF News की रिपोर्ट